हालो स्टुडेंट्स असी पाड़े सी बच्चे इनतको और दी कहाणी मादा लाड़ला आते पिछले जूम सेशन दे विच असी अपनी कहाणी पूरी कारली सी आज असी कहाणी दे पात्र उस सारी आज लग लग पात्रां दी पात्र उस सारी बारे काल करांगे जूम सेशन द नो पता ही है कि जदो वेसी कोई पातरू सारी कर देयां ता सब तो पहला ज़ाड़ा पॉइंट उन्द है जान पुछान जिदे वेसी दसोंगे के जीता जो है वो बचिंत कोई दोरा लिखी के कहाणी मादा लाडला दा मुख पातर है वो एक स्कूल जान वाला बारा तिरा साल लड़का है जो के बहुत ही विगड़ा होया है आते माबापते हत्तो बार निकल चुका है फिर तो सी दसोंगे कहाणी दो मुख पातर है सारी कहाणी उदे द्वाले को मुदी है हाला के कहाणी वीच सिद्धे तौर्ट उससा परवेश नहीं हुंदा उसनों बच्चा पल्टन वीच पेश जिता गया है पर जीतेरी माँ उसनिया यादान दे वीच उदास है उसनी माँ ते पैन दे आपसी पुरे कटना करम दा कि की होया है की वाप्रय है जिस करके जीता पुच्चा पर जन्वीच पेचा गया जीतेरी सिद्धे तौर्टे हाजडी ना होंदे बावजूद कहाणी पुरी जीते द्वाले कुम दीयस करके खानी दम पातर है वो वीगड़ा होया बच्चा है यह तो ता कि अपनी पत्नी नों भी कहनदा है कि जे तू मतलब जे जीता ना सुद रहा तो आतम हत्या कर लवेगा मतलब जीते दिया आता तो दुखी होया उसता प्यों खुदकुशी करन तक दी सोचदा है पड़ाई तो उदासिन है स्कूल जानदा है कार्टू लेकिन ब चस्पी नहीं है मारिया आतना शिकार है उसता पिता दे आंगला तो सानु पता लगदा है कि उन्हों से नेमा विक्षण दी आदत है जिदे करके ओकर चूट बोलदा है चूट बोलके पैसे लेंदा है या चोरी करता है तो तक कि अपने दोस्ता दिनाल लड़ाई लूते टीट है इस काल दा सानु पता लगदा है बुच्यों कि उसा पिता जदो दस्ता है कि हारोज नित नवे चगड़े करता है ते लोगों नू लांबी देना हो दी ने वो कहना है कि मैं लांबी होर नी परदाश कर सकता ता इस करके उस नू बच्चा बल्टन वीच पर परती होन दा परती करना फैसला लेलन दी हम पोटी इट विया बच्यों कहाण इच्छान पता लगदा है कि बच्चनों कहना है कि उससा प्योव जीते नू तोड़ी दी जुत्ती नाल कुड़दा सी पर फिर वियो नी आता विच को इस दार नी होन्दा इस सब पता लगद जो जीते नू जाग हों दी है वो समझे दा कि कोई चोर है पर अपनी मानू अपने कुल पर रोंदे होई देखता है तो नहीं असा सुनदा है क्यों कि इनना भी माड़ा क्यों ना होवे उन्हीं माउस नू बहुत प्यार कर दी है हुन तक मतलब वो इसको लोगद अंजान रहा कि अथार्थक पातर है मतलब रियोलिस्टिक शचाई दे नेडे साच दे नेडे असल जिन्दगी विच सच मुच। है होई पात्र भी मिल जान देने जो पड़ा एवल्लों बेमुक हो चुके ने जो माणियां आतना शिकार हो चुके ने जिन्नते करके माँब अपनों जो है प्रेशानी चलनी पेंदी है दुख तक लीफ ठोनी पेंदी है सो कुल मिला किसी कह सकते हैं कि रोसाथी रोजाना जिन्दगी वीचो ले आवया यतार तक पातर है तब अच्छो एस्टा करके ऐसी जीतेरियां गलां जेडियां ने मैं बहुत शॉट देविच तो अंद पातर जो तुसी अपने पदर ते पढ़ने होंगे बचनों बचनों तुसी कहूंगे कि कहाणी दे मुख पातर जी तेरी मा है वो दे और पॉइंट केड़े हो सकते ने आसी बैटरे जूम सेशन देविच दिसकस करिए प्लीज एनना तिना पातरां बढ़े पढ़े पढ़ सब्सक्राइब कम्प्लीट हो जाएगी तानवाद